हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel yourstudyguide पर। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम सभी यूपी स्पेशल gk पढ़ने जा रहे हैं, जो पीवाईक्यू क्वेश्चन है, जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। अगर आप सभी यह वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक देखते हैं तो आप सभी को, को इस वीडियो से दोस्तों एग्जाम में कम से कम 3 या 4 नंबर का क्वेश्चन जरूर ही मिलेगा। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन हमारा है, गौतम बुद्ध ने महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया था? गौतम बुद्ध ने महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया था? तो राइट आंसर ऑप्शन बी है कुशीनगर में। चार सौ तिरासी बीसी में दोस्तों गौतम बुद्ध ने कुशीनगर में महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश में कौन से शहर को चमड़ा उद्योग की राजधानी कहा जाता है? उत्तर प्रदेश में कौन से शहर को चमड़ा उद्योग की राजधानी कहा जाता है? तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन सी है कानपुर। कानपुर को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा उत्तर प्रदेश की दूसरी राजभाषा है? निम्नलिखित में से कौन सी भाषा उत्तर प्रदेश की दूसरी राजभाषा है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी है हमारा उर्दू। इसके बारे में कुछ और देख लेते हैं दोस्तों, जहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो प्रथम राजभाषा एक्ट कब आया था? तो उन्नीस सौ इक्यावन में आया था। और प्रथम राजभाषा हमारी कौन है? हिंदी है। दूसरी जो राजभाषा हमारी है उर्दू है, इसका एक्ट कब आया था? तो उन्नीस सौ नवासी में आया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य है? निम्नलिखित में से कौन सा राज्य उत्तर प्रदेश का सीमावर्ती राज्य है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों जो है ऑप्शन हमारा ए है राजस्थान। उत्तर प्रदेश के साथ दोस्तों आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश सीमा साझा करते हैं। आठ राज्य कौन कौन से इसे देख लेते हैं। राजस्थान है, हरियाणा है, हिमाचल प्रदेश है, उत्तराखंड है, बिहार है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, मध्य प्रदेश है और एक केंद्र शासित प्रदेश जो है दोस्तों वो है दिल्ली। दिल्ली जो है केंद्र शासित प्रदेश है, यह भी उत्तर प्रदेश के साथ सीमा साझा करता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर कुंभ मेला नहीं लगता है? निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर कुंभ मेला नहीं लगता है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा डी है वाराणसी। वाराणसी में कुंभ मेला नहीं लगता है। दोस्तों कुंभ मेले मेला जो है वो चार स्थान पर लगता है, एक उज्जैन में, हरिद्वार में, प्रयागराज में और एक नासिक में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश में बहती है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी उत्तर प्रदेश में बहती है? तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन ए है घाघरा नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंबल नदी किन राज्यों से होकर बहती है? दोस्तों ये भी भी आई क्वेश्चन है, आप इसे इम्पोर्टेंट मार्क करिएगा, ये पूछा जा सकता है दोबारा। चंबल नदी किन राज्यों से होकर बहती है? तो इसका राइट आंसर दोस्तों जो है हमारा ऑप्शन सी है कौन से? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश व राजस्थान से होकर चंबल नदी बहती है और यह यमुना की सहायक नदी है, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी है कन्नौज। कन्नौज में हर्षवर्धन की राजधानी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चरकुला नृत्य किस राज्य का है? चरकुला नृत्य किस राज्य का है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा ए है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश का यह नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ पर दिया था? तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन हमारा बी है सारनाथ में। इसमें उन, उनके पांच शिष्यों ने यह उपदेश लिया था, जिसमें दोस्तों आनंद भी शामिल था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश की कुल आबादी भारत की आबादी की कितनी प्रतिशत है? उत्तर प्रदेश की कुल आबादी भारत की आबादी का कितना प्रतिशत है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा ए है सोलह पॉइंट चार परसेंट, सोलह, सोलह पॉइंट चार परसेंट है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पुलिस अकादमी उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पुलिस अकादमी उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी है मुरादाबाद। इसे इंपॉर्टेंट करिएगा दोस्तों, ये भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सबसे ज़्यादा गन्ना उत्पादन राज्य कौन सा है? भारत में सबसे ज़्यादा गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा डी है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ताज एक्सप्रेस वे किन राज्यों को जोड़ता है? ताज एक्सप्रेस वे किन राज्यों को जोड़ता है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी है आगरा और ग्रेटर नोएडा को यह जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त का पद कब सृजित किया गया था? उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त का पद कब सृजित किया गया था? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी है उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर को किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फर्रुखाबाद में गंगा नदी के किनारे मुगल घाट का निर्माण, क्वेश्चन कर रहा था दोस्तों, फर्रुखाबाद में गंगा नदी के किनारे मुगल घाट का निर्माण किस बादशाह ने कराया था? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी है औरंगजेब, औरंगजेब ने कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस लोक नृत्य का आयोजन बुंदेलखंड क्षेत्र में फसल कटाई के समय किया जाता है? तो राइट आंसर इसका ऑप्शन हमारा सी है सेरा, सेरा लोक नृत्य का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश की मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश की मोती मस्जिद का निर्माण किसने कराया था? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी है, शाहजहां ने। शाहजहां ने कराया था। दोस्तों एक भी क्वेश्चन मैंने अपनी तरफ से नहीं लिया गया लिया है, जितने भी क्वेश्चन आप सभी को करा रहे हैं या सभी पी वाई क्यू ही हैं, तो आप सभी वीडियो जरूर ध्यानपूर्वक देखें, दोबारा पूछे जाने की इन सब की चांस ज़्यादा है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं। महर्षि वाल्मीकि का महावर्त में स्थित महर्षि वाल महर्षि वाल्मीकि का महावर्त में स्थित था, जो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? महर्षि वाल्मीकि का महावर्त में स्थित था, जो वर्तमान में कहाँ है? तो राइट आंसर दोस्तों इसका ऑप्शन हमारा ए है, बिठूर, बिठूर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय कवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश में कहाँ हुआ था? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा सी है, झांसी, झांसी में हुआ था। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि साकेत महाकाव्य के रचयिता कौन है, ये आप सभी इसका आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में बताएंगे। साकेत जो महाकाव्य है इसके लेखक कौन है, इसका आप सभी को आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मथुरा कला विद्यालय किस काल के दौरान अपने शीर्ष पर था? मथुरा कला विद्यालय किस काल के दौरान अपने शीर्ष पर था? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा बी है, कुषाण काल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। गुप्त काल में टेरा कोटा ईंटों से बना भीतर गांव मंदिर उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर इसका जो है हमारा ऑप्शन डी है, कानपुर, कानपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वाराणसी के विश्वनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? वाराणसी के विश्वनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा ए है, रानी अहिल्याबाई ने, रानी अहिल्याबाई ने कराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विद्यालय है? निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना विद्यालय है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा डी है, इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसे भी आप मार्क करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? निम्नलिखित में से किस राज्य से कर्क रेखा नहीं गुजरती है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए है, उत्तर प्रदेश। कर्क रेखा दोस्तों गुजरात से, राजस्थान से और मध्य प्रदेश के, झारखंड से, छत्तीसगढ़ से, त्रिपुरा से, मिजोरम से गुजरती है और उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है? निम्नलिखित में से किस राज्य में दो सदनीय विधानमंडल नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा डी है, जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
भारतीय रेल ने किन दो स्थानों के बीच अपनी पहली हमसफ़र श्रेणी के ट्रेन की शुरुआत की थी? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा ए है, आनंद विहारपुर और गोरखपुर। इन दोनों स्थान पर हमसफ़र श्रेणी की पहली ट्रेन की शुरुआत की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रसिद्ध सूफी संत शेख सलीम चिश्ती की बंदरगाह उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा ए है, फतेहपुर सीकरी। फतेहपुर सीकरी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है? उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हमारा सी है, पलाश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हॉकी के दिग्गज का जन्म जन्म यूपी में कहाँ हुआ था? हॉकी के दिग्गज का जन्म यूपी में कहाँ हुआ था? तो राइट आंसर ऑप्शन हमारा डी है, इलाहाबाद। इलाहाबाद में हुआ था। तो दोस्तों आप सभी को वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो, आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank for watching this video.